हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने Bank Nifty और निफ्टी के अंदर बढ़िया प्रॉफिट कमाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन Bank Nifty और निफ्टी के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे हम निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम Bank Nifty के चार्ट पर आ चुके हैं। आज के दिन Bank Nifty के अंदर क्या हुआ? आज के दिन Bank Nifty यहाँ पर little bit gap up opening हुई और उसके बाद ये वाला जो मूवमेंट था हम लोगों ने यहाँ पर कैप्चर किया था। तो जिन्होंने कल के एनालिसिस वाला वीडियो को फॉलो किया होगा वो लोग आज के दिन Bank Nifty के अंदर बढ़िया प्रॉफिट बनाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन Bank Nifty के अंदर कैसा मूवमेंट रह सकता है। तो चलिए दोस्तों, हम पहले अब देखते हैं वन डे का चार्ट। तो देखिए दोस्तों, अब हम वन डे के चार्ट पर आ चुके हैं। अभी आप लोगों को Bank Nifty के अंदर न्यूट्रल रहना है। ऐसा मैंने क्यों कहा, इसके पीछे लॉजिक है। पहले हम लॉजिक को समझते हैं। देखिए दोस्तों, जब तक Bank Nifty बयालीस हजार पाँच सौ के ऊपर नहीं जाती है तब तक यहाँ पर बुलिश नहीं होंगे, ठीक है। बियरिश कब होंगे? जब तक Bank Nifty इकतालीस हजार आठ सौ के नीचे नहीं जाती है तब तक हम यहाँ पर बियरिश नहीं होंगे। जब तक बयालीस हजार पाँच सौ से लेकर के इकतालीस हजार आठ सौ के अंदर काम करती है Bank Nifty, तब तक आप लोगों को यहाँ पर एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, buy on dips sell on rise. अब चलिए पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार तीन सौ अठहत्तर का। अगर इसके ऊपर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार तीन सौ का। और टारगेट की बात करेंगे तो टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है सौ से लेकर के डेढ़ सौ पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। और उसके बाद आप लोग वहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है बयालीस हजार तीन सौ अठहत्तर का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार चार सौ पचास का। और टारगेट की बात करेंगे तो टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल होता है ये, जो कि लेवल है बयालीस हजार दो सौ चौहत्तर का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार एक सौ चौदह का। अगर इसके नीचे कल के दिन Bank Nifty खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार दो सौ का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रोक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है सौ से लेकर के दो सौ पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। और उसके बाद आप लोग वहां पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है बयालीस हजार एक सौ चौदह का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार बीस का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार दो सौ चौहत्तर का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ Bank Nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। अब चलिए अब हम चलते हैं निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पर आ चुके हैं। आज के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर क्या हुआ? आज के दिन Nifty fifty little bit gap up opening हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला निफ्टी फिफ्टी के अंदर। तो जिन्होंने एनालिसिस को फॉलो किया होगा वो लोग आज के दिन बढ़िया प्रॉफिट बनाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल का मूवमेंट कैसा रह सकता है निफ्टी फिफ्टी के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम पहले चलेंगे वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। अभी आप लोगों को निफ्टी फिफ्टी के अंदर क्या रहना है, न्यूट्रल रहना है। जब तक नीचे का लेवल 17,580 का लेवल नहीं ब्रेक कर जाती तब तक आप लोगों को बढ़िया मोमेंटम पुट साइड के तरफ नहीं देखने को मिल सकता है, या फिर ऊपर के साइड के तरफ 17,850 का जो ये लेवल है, जब तक ये ब्रेक नहीं कर जाती है तब तक आप लोगों को सी साइड के तरफ बढ़िया मोमेंटम देखने को नहीं मिल सकता है। अभी आप लोगों को एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, buy on dips sell on rise. ठीक है दोस्तों, अब चलिए अब हम चलते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन Nifty fifty gap up opening होती है वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा 17,685 का।
अगर इसके ऊपर कल के दिन Nifty 50 गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाती है और ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,640 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रोक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 50 पॉइंट का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 17,685 का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,720 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 17,623 का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल जो कि लेवल होगा 17,581 का। अगर कल के दिन निफ्टी 50 इस लेवल पर गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। जब इस लेवल पर 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाती है और रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,640 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रोक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 70 से लेकर के 100 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 17,581 का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,535 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है जो कि लेवल होगा 17,623 का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।
दोस्तों आशा करता हूं Bank Nifty और निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।